आज मैं आपके लिए लेकिया हूँ बहुत ही healthy combo की recipe जिसमें हम बनाएंगे pan roasted chicken with stir fry veggies तो chicken high in protein होता है और veggies जो होते हैं वो high in fiber होते हैं तो दोनों का combination जो होता है वो एक balanced food create करता है तो बस दो चमच देल में और बहुत ही आसान तरीके से ये combo आप घर पे बनाएं और healthy रहें तो चलिए आज की बहुत ही tasty recipe शुरू करते हैं pan roasted chicken बनाने के लिए एक plate में हम दो चमच दही डाल देंगे और इसमें हम डाल देंगे आधी चोटी चमच अदरक और लहसुन का paste आधी चोटी चमच हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे अगर आप तीखा कम खाते हैं तो मिर्ची का इस्तमाल कम करें एक तीहाई चोटा चमच हल्दी पाउडर एक तिहाई छोटा चमज धनिया पाउडर आदी छोटी चमज हम इसमें गरम मसाला पाउडर डाल देंगे स्वात के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और इसके साथ एक छोटी चमज तेल डाल दे कोई भी तेल आड़ करे जो आप खाने में इस्तमाल कर सकते हैं इसमें आप नीबू नहीं डाले क्योंकि दही पहले से खटा रहता है तो नीबू डालने से और ज़्यादा खटा हो जाएगा अगर आपको रेस्टरेंट जासा रेड़ कलर चीए तो आप इसमें फूट कलर एड़ कर सकते हैं तो यहाँ पे सारे मसालों को मैंने दही में मिक्स कर दिया अब हम इसमें डाल देंगे चिकन तो चिकन मैंने 400 ग्राम लिया है बोलनेस फिलेट जो आता है नव वही इस्तमाल करें और यहाँ पे ने चिकन के थिन स्लैसेज इस्तमाल करें चिकन में मैंने कर्स लगा दिया है ताकि मसाले जो है वो अंदर तक जाए और उसके बाद ये दही मसाले की जो कोटिंग है वो इसके उपर अच्छे से लगा देंगे ये देखे ऐसे अब हम इसे ढग की आदे गंटा के लिए छोड़ देंगे मेरिनेशन के लिए आप चिये तो 3-4 गंटे भी इसे रख सकते हैं चिकन जीतना ज़्यादा मेरिनेट होगा चिकन उतना ही सॉफ्ट और टेंडर बनेगा तो यहाँ पर मैंने इसे सिव आदी गंटा रखा था अब हम क्या करेंगे एक पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे आप चिये तो ऑलिव ओयल का या फिर नॉर्मल कुकिंग ओयल का इस्तमाल करें तो यहाँ पर मैंने सिव एक चमस्तेड लाला है तेल के गरम होते ही यह जो चिकन के पीसेस है वो इसमें रख देंगे ऐसे यह देखे पतले पीसेस रखेंगे ने तो फटाक से पक जाते हैं गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसे ढखके तीन मिनट तक पकने देंगे तीन मिनट बाद पैन का ढखका नटाए और इसे ऐसे पलट दे जैसे जैसे चिकन पकेगा उससे पानी रिलीज होगा बाद में वही पानी ड्राई होके चिकन के उपर अच्छी सी लेयर क्रियेट करेगा तो यहाँ पे आप टेंशन नहीं ले चिकन आपका एकदम सही से पकेगा तो यहाँ पे दो मिनट और पकाया है मैंने वापस पलटा ऐसी पलट पलट के आपको टोटल 15-17 मिनट पकाना है उसमें यह चिकन आराम से पक जाता है और उसके बावजूद भी अगर आपका चिकन नहीं पका है तो आप इसे थोड़ी देर और पकाया है यह देखे हर एक मिनट बाद मैं पैन का ढखकान अटा रही हूँ और इसे ऐसे पलट दे रही हूँ क्योंकि गैस का फ्लेम हमने मीडियम रखा है न तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चिकन को उपर ऐसे रेड गलर की लेयर जो है वो दिखने लगी है दही जो है वो चिकन के साथ मिल्क के मौश्चे रिलीस करता है और बाद में ड्राई होके वही चिकन के उपर अच्छी सी कोटिंग लेके आता है यह देखे एकदम बाबीक्यू वाली चिकन लग रही है न तो बस यह हमारा चिकन जो है वो दोनों साइड से अच्छे से पक गया है यह अब देख सकते हैं कोई भी देख के नहीं बोल सकता है कि आपने इसे पैन में बनाए है और टोटल 15-17 मिनट ही लगते हैं इसे पकने में तो ग्यास अफ करने के पहले आप चिये तो इसे चेक कर ले अगर यह नहीं पका है तो आप इसे थोड़ी देर और पका सकते हैं तो यहाँ पे चिकन एकदम आसानी से यह देखे टूट रहा है है न तो बस इसे जादा और क्या चिये तो आप चिये तो इसे ऐसे खाए या पर इसके साथ इस्टियो फ्राइ वेज़ी कर सकते हैं तो इसे नमया आदी मिनिट के लिए धीमियाज पे छोड़ देती हूं तब तक गयास के दूसरे साइट मैं इस्टियो फ्राइ वेज़ी बना लेती हूं तो इसके लिए एक पैन गरम किया है उसमें थोड़ा सा तेल जब हम इसमें डाल देंगे इस सारी सब्जिया, तो यहाँ पर मैंने थोड़े से तोफू लिया है, जुकनी लिया है, ब्रोकली लिया है, गाजर, बिंस, यहाँ पर मश्रूम और शिलना मिर्च, तोफू की जगा आप पनीर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर तोफू को स किप कर सकते हैं, तो जैसे ही तेल गरम हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे तोफू और इसे आधे मिलट के लिया भूल लेंगे, गयास का फ्लेम हमें मीडियम रखना है, जैसी तोफू फ्राइ हो जाएगे, हम इसमें बाकि अपोर एक सार डाल देंगे, सबजिया डालने क करता है और इससे क्या होता है नहीं यह सौटे वेजिटेबल कर टेस्ट यह बहुत अच्छाता है तो यहां पे दो चमच मैंने यह भूना हुआ सफीद दिल डाल दिया और इसे ऐसे मिक्स कर दिया यह तो चिकन हमने पका के रखा है और यह हमारे स्टेर फ्राइब वेजिज जो है वो बन के तियार है तब हम चलते हैं प्लेटिंग के प्रॉसेस में तो यहां पे मैंने चिकन को धीमियाच पे छूड़ दिया था और यह देखिए इसका कलर और भी बढ़िया आ गया है ना तो स्टेर फ्राइब वेजिस हमारे रेडी है और यह हमारे चिकन भी रेड जाएगा तो जब आप वेड लॉस में हो या फिर आपको हाई प्रोटीन खाना खाना हो तो आप इस चिकन ब्रेस्ट को ऐसे बना सकते हैं बहुत यह आसान तरीके से कम तेल में कम मसालों में और इसके साथ नहीं क्या करेंगे यह जो स्टेर फ्राइज वेजिस डालेंगे तो क्या है दन्या कि चिकन जो है उसमें हाई प्रोटीन होता है तो वेजिस इस प्रोटीन को बैलन्स करता है मतलब थोड़ा फाईवर भी उसके साथ जरूरी होता है तो यह एकदम बैलन्स और कम्प्लीट मेल है तो आगला वेड लॉस में है या फिर दो आप इस कॉंबों सालला इसके उपर स्प्रिंगल कर दिया तो ये हमारा पैन रोस्टेट चिकन विद स्टेव फ्राइव वेजिज जो है वो बन के तयार है आप इस रेस्पी को एक बाद जरूर ट्राइ करें ये कॉम्बो आपको बहुत पसंद आएगा अगर आज की रेस्पी आपको ट्राइ क पसंद आए तो प्लीज आप मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमली के साथ शेयर करना बिल्कुल न भूले